दोस्तों HBAR कॉइन की प्राइस की बात करें तो अभी इसकी प्राइस थर्टी सेवन सेंट चल रही है और इसमें आपके लिए कहाँ पर एंट्री पॉइंट्स हो सकते हैं, कहाँ पर आप इसमें एंट्री ले सकते हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे, कहाँ पर इसको एक रेजिस्टेंस फेस करने को मिलेगा। तो इस वीडियो को जल्दी से जल्दी लाइक कर दीजिए और इससे पहले अगर आपने CoinDCX app download नहीं किया है तो जल्दी से CoinDCX app download करिए, क्योंकि मैं पर्सनली इसको यूज़ करता हूँ और मेरा एक्सपीरियंस है बहुत अच्छा ऐप है। इसमें आपको कभी भी कोई भी प्रॉब्लम फेस करने को नहीं मिलेगी। अभी तक मुझे सात आठ महीने से ज़्यादा हो गए हैं इसको यूज़ करते हुए। तो जल्दी से CoinDCX ऐप डाउनलोड करें, क्योंकि इसमें मिल रहा है सौ रुपये का इथीरियम, इसीलिए कह रहा हूँ सौ रुपये का इथीरियम मिल रहा है इसमें, और आप अपने दोस्तों को रेफ़र करके भी इथीरियम अर्न कर सकते हैं। तो यहाँ लिंक डिस्क्रिप्शन में आप यहाँ से डाउनलोड करेंगे तभी आपको ये बोनस देखने को मिलेगा। तो अभी HBAR कॉइन की प्राइस थर्टी सेवन सेंट चल रही है और कल के जो सडन डंप था उससे पहले प्राइस में अच्छा खासा ब्रेकआउट देखने को मिला था और ऑलमोस्ट प्राइस ने फोर्टी वन सेंट से ज़्यादा इसकी प्राइस टच कर दी थी और दो दिन में हमें ऑलमोस्ट अगर बात करें तो फिफ्टीन परसेंट का पंप देखने को मिला था। यहाँ पर प्राइस जो थी यहाँ से लेकर के थर्टी सिक्स सेंट से लेकर के फोर्टी टू ऑलमोस्ट टच किया था इसने, ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट ज़्यादा का पंप देखने को मिला था हमें। उसके बाद एक सडन डंप देखने को मिला, लेकिन प्राइस ने रिकवर करना स्टार्ट कर दिया है और थर्टी फाइव सेंट से लेकर कैंडल क्लोजिंग जो थी फोर आवर के चार्ट में, यहाँ पर वन डे के चार्ट में हम देख रहे हैं, तो थर्टी फाइव सेंट से लेकर के अभी तक थर्टी सेवन सेंट इसकी प्राइस पहुँच गई है, यानी कि ऑलमोस्ट सेवन टू एट परसेंट वहाँ से अप है। आपने अगर वहाँ पर एंट्री ली, देखिए ये जो सडन डंप है, एक चीज़ आप ध्यान रखिए, ज़्यादा लालच भी अच्छा नहीं रहता है और क्योंकि सेटिस्फेक्शन बहुत ज़रूरी है, तो सेटिस्फेक्शन रखिए और अच्छी एंट्री लीजिए, थोड़ा सा मार्केट में वेट करिए, थोड़ा सा पेशेंस बहुत ज़रूरी है। यहाँ पर पेशेंस बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दिल तो करता है कि प्राइस बढ़ रही है, अब हो रही है, अब हो रही है, बाई कर लूँ, अब हो रही है, बाई कर लूँ, और हम बहुत बार यहाँ पर फंस जाते हैं जहाँ पर प्राइस हाई रहती है, कभी-कभी यहाँ पर फंस जाते हैं और बस फिर फंसे रह जाते हैं, ना हम ट्रेड कर पाते हैं ना कुछ भी नहीं कर पाते, हमारे अमाउंट रिकवरी का वेट करते रहते हैं, कभी-कभी हम पूरा अमाउंट लगा देते हैं। तो ये एक चीज़ ध्यान रखिए, वॉलेट में हमेशा जितना अमाउंट आप लगा रहे हैं उसका ऑलमोस्ट थर्टी परसेंट अमाउंट, ट्वेंटी फाइव से थर्टी परसेंट वॉलेट में रखिए। जब भी इस टाइप का डंप आपको देखने को मिले, हाल मार्केट चाहे बुलिश हो, मार्केट कितना ही बुलिश हो, लेकिन कभी-कभी ऑलमोस्ट महीने में दो बार आपको इस टाइप के डंप देखने को मिलेंगे। अगर आपने उसमें एंट्री ले ली तो आप अच्छा खासा प्रॉफिट लेकर दो बार अगर आप ट्वेंटी ट्वेंटी परसेंट या फिफ्टी परसेंट भी अगर प्रॉफिट ले लेते तो बहुत है। और यहाँ पर लेवरेज की बात नहीं कर रहा हूँ मैं।
तो आपके लिए एंट्री पॉइंट जो है वो यहाँ पर आपके लिए एंट्री पॉइंट हो सकते हैं। देखिए थोड़ा सा फोर आवर के चार्ट में हम जाते हैं, फोर आवर के चार्ट में रिकवरी स्टार्ट हो गई, इसमें ऑलमोस्ट थर्टी सेवन की प्राइस सेंट की प्राइस पहुँच गई है। ये वाली कैंडल जो है आपका थर्टी एट सेंट तक जा सकती है, उससे ज़्यादा भी जा सकती है। तो इस कैंडल का आप वेट करें। उसके बाद अगर नेक्स्ट कैंडल, ये वाली कैंडल यहाँ पर आपको थर्टी सिक्स सेंट तक पहुँचती है, थर्टी सिक्स सेंट पर आप एंट्री ले सकते हैं। इसमें इसमें अगर सपोर्ट की मैं बात करूँ तो यहाँ पर एक अच्छा खासा सपोर्ट इसने मेंटेन करके रखा है। ऑलमोस्ट थर्टी सेंट जो है इस, इसमें एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। और नॉर्मल सपोर्ट की बात करूँ तो वो ऑलमोस्ट थर्टी थ्री सेंट इसमें आपको देखने को मिलेगा। एक नॉर्मल सपोर्ट आपको 33 से ऊपर की रेंज, 33 34 सेंट की रेंज में आपको देखने को मिलेगा। और एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, यहाँ से प्राइस किसी भी कंडीशन में नीचे आपको देख मिलेगी ही नहीं अगर Bitcoin अच्छी खासी होल्डिंग रखता है, कोई नेगेटिव न्यूज़ नहीं आती है। तो यहाँ पर थर्टी सिक्स रेंज, सिक्स की रेंज में अगर आपको अभी ये मिल जाता है बाई कर लें, उससे नीचे की रेंज में मिलता है अगर फिफ्टी फिफ्टी परसेंट का पोर्टफोलियो रखें, अमाउंट का जो फिफ्टी परसेंट अमाउंट है उससे थर्टी सिक्स सेंट पर बाई करें और उससे कम की रेंज में ऑलमोस्ट थर्टी सेवन वाली रेंज में भी आप बाई कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट अच्छी तरह से बुलिश है, प्राइस में आपको यहाँ से नीचे मूवमेंट आपको देखने को नहीं मिलेगा, थोड़ा बहुत चीज़ें चलती है, वो आपका एक आध दिन में रिकवर हो जाएगा। और यहाँ पर इसको एक रेजिस्टेंस कहाँ फेस करने को मिलेगा, ऑलमोस्ट 41.5 से लेकर के 42 सेंट पर इसको एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है और ये मेजर रेजिस्टेंस है, इसको ब्रेक करने में इसका अच्छा खासा वॉल्यूम चाहिए रहेगा, अच्छी खासी स्ट्रॉन्ग कैंडल के साथ ये इसको ब्रेक करेगा। और अगर कैंडल क्लोजिंग 42 के ऊपर होती है वन डे में या फिर फोर आवर में, दो कैंडल क्लोजिंग से ऊपर होती है, तो आप नेक्स्ट टारगेट पकड़ सकते हैं। नेक्स्ट टारगेट आपका जो रहेगा वो 57 सेंट रहेगा, जो इसका ऑल टाइम हाई है, वही इसका नेक्स्ट रेजिस्टेंस आपको देखने को मिलेगा। तो इन एरियाज़ को आपको देखते रहना है, ये एरियाज जिस टाइप से ब्रेक होते हैं उस टाइप से आपको एंट्री लेनी है या एग्जिट होना है। अगर 41 वाली रेंज जो है वो ब्रेक होती है तो नेक्स्ट स्टॉपेज आपको 57 देखने को मिलेगा। थोड़ा सा यहाँ पर आपको जो 47 48 वाली रेंज है वहाँ पर थोड़ा करेक्शन देखने को मिलेगा, करेक्शन ज़रूरी रहता है। और यहाँ पर हम कोई financial advice नहीं देते हैं, कोई investment advice नहीं देते हैं। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पस पे, ताकि आप कैंडल पैटर्न समझ पाएँ, चीज़ों को समझ पाएँ, कहाँ पर आपको बाई सेल करना चाहिए, एक आपके दिमाग में हिंट रहे। इसके अलावा आप यहाँ पर कोई, अ, इसके हिसाब से लेवरेज नहीं लेना है, या फिर जो भी चीज़ें आप खुद के हिसाब से, खुद के रिसर्च के हिसाब से करें, क्योंकि क्रिप्ट यहाँ पर जो प्रॉफिट है और लॉस आपका खुद का रहेगा। क्रिप्टो में अगर नए हैं तो चीज़ों को अच्छे से समझें, थोड़ा वेट करें, उसके बाद ही बाय वगैरह करें। तो इन पे, इन एरियाज़ पे आपको ध्यान देना है। बाकी वीडियो अच्छा लगा लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.